नालंगा मेडिकल कॉलेज अस्पताल के मेडिकल सुप्रेटेंडेंड डॉक्टर विनोत कुमार सिंग स्वक्त हमारे साथ है दॉक्टर साथ ये वाइरल बुखार का जो एक आउटब्रेक हुआ है उसके क्या भी हालात किस तरीके से हैं आपके अस्पताल में ऐसा वाइरल नि अठान में 18-20 बच्चे भरती हैं और सबों का कंडिशन इस्टेबूल है इसमें हम लोगों को ऑक्सिजन देना पड़ता है आई वी एंटिबाटिक देना पड़ता है जो अलेड़ी उपलब्द है हम लोगों के पास और लेमो प्लांट जो है लिक्विड मेडिकल ऑक्सिज अला से बच्चों का हमारे हाँ 84 बेड हैं लेकिन कल 84 में 84 भरे हुए थे परसुष अतासी थे उसके पहले 93 बेड थे पेशन थे तो कई बार ऐसा होता है कि हमारे बच्चे छोटे होते हैं तो एक बेड पर हम लोग दो बच्चों को रखके भी इलाज करते हैं तो कोई अस् में 42 बेड हैं बच्चों के लिए जो पोर्ना चल रहा है यहां तो अभी वही 85-86 बच्चे हैं जी चल रहा है लाजन का किसी तरीकी की समस्या ऑक्सिजन की सप्लाइब हो रही है नहीं बिल्कुल नहीं है ऑक्सिजन की समस्या तो बिल्कुल खतम है हमारे 500 जो है डी मरीज बढ़ेंगे हम लोगे स्टॉक में रखे हुए हैं उसके अलावे जो अभी हमारा ऑक्सिजन सप्लाइब है लिक्विड मेडिकल ऑक्सिजन टैंक से हो रहा है अनवरत और कोई ऑक्सिजन का समस्या तो बिल्कुल ही नहीं है बच्चों की संख्या बढ़ती जा रही है लगतार पहुंच रहे हैं तो क्या ऐसे में आप लोग कैसे कोप अप करेंगे को बैट की कमी होती है तो हमारे पास बैट की कमी नहीं है यहां 84 है और में 42 बैट जो पूरी तरह से खाली है उसको हमने वेल क्यूप कर दिया है और जब ही मरीज बढ़ेंगे हम लोग वहां भ फरेक है और हर साल मौनसून सेजन में सरदी खांशी और निमोनिया अथिक होता है यह सभी इंफुएंजा के ही रूप है इंफुएंजा में 95 परसेंट बच्चे सरी खांशी से बुखार के साथ आते हैं और तीन से पाश दिन में ठीक हो जाते हैं उसमें से पावश दस पर करके उनको ऑक्सिजन देना पड़ता है और नस से पानी एंटिबाइटिक से सब देने की जुरत पड़ती है जो प्रचूर मात्रा में हम लोगों के पास है सरकार के द्वारा ओलडी सप्लाइड है तो प्रॉब्लम नहीं है पैनिक करने की क्या जरुवत है माबापको नहीं ब कुमारे पास अठारह बच्चे थे निमोनिया के अठारह का हमने अर्टी पीसिया टेस्ट कल ही करा लिया और सभी के सभी निगटिव है तो कोई एलक्षन नहीं है तो चांसे मुझे कम लगता है मैं पीडियाट्रिक्स का भी हूँ तो इसके अनुसार हमको ऐसा अनुवब है और लास्ट देड़ साल से मैं कोबिड अस्पताल का भी देख वाले सुपर्टेनेंट कर रहा हूं तो मुझे ऐसा लगता है कि थर्ड बेव नहीं आवेगा अगर आवेगा भी तो उसके लिए हम पूरी तरह से तैयार हैं चलिए शुक्रियाबाद करने को दॉक्टर विनोत कुमार सिंग साफ तौर पर यहां बता रहे हैं कि अस्पताल में इंतजाम पूरे किये गए हैं लेकिन अभी जो जादतर बच्चे जो बीमार हो रहे हैं या अस्पताल में इस वक्त भरती है वो वाइरल बुखार का मामला है सरदी खासी का मामला है और इसका कोरोना से या फिट डेंगू से कोई अभी लेना देना नहीं है लेकिन ऐसे में वो माबाप से भी जो है वो कह रहे हैं कि घबराने की जरुवत नहीं है नौर्मर इंफ्लूंजा या फिर यह कह सकते हैं वा जो ही थी पतना आज तक